नमस्कार, आप सभी का स्वागत करती हूँ अग्निशक्ति योग की ऑनलाइन क्लास में। मैं Asha Ashta, women weight loss expert. आज ट्यूसडे है और आज हम Pilate ब्रीदिंग के साथ में हमारे एब क्रंचेस करेंगे। Pilate जो कि जोसेफ Pilate ने, जो जर्मन के डॉक्टर थे, जो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने कैदियों के ऊपर रिसर्च करके बहुत अच्छा उन्होंने खूबसूरत, जो कि पेट को कम करता है, हमारे डाइजेशन सिस्टम को अच्छा करता है, ऐसा उन्होंने कॉम्बिनेशन बनाकर Pilate बनाया। Pilate में तीन कॉम्बिनेशन है। पहला है योग, दूसरा है Pranayama और तीसरा है Russian ballet dancing. Russian ballet dancing में आपने देखा होगा कि जो डांसर्स होती हैं, गर्ल्स होती हैं, वे अपने टोज पर, अपने पैरों के अंगूठे पर खड़ी होती हैं। वो प्लांटर फ्लेक्शन यानी कि इस तरीके से अपने टोज को रखते हैं। जब आप पॉइंटेड टोज रखते हैं तब हमारी लोअर एब्डोमिनल मसल एंगेज होती है। ये जब Pilate हम करेंगे तभी आपको समझ में आएगा। आज हम सिटिंग पोजीशन में ही, यानी बैठे बैठे ही Pilate करेंगे। आज हम खड़े होके नहीं करेंगे। बहुत ही सही और इंटेंस वर्कआउट होता है हमारी टमी के लिए। शरीर पर कहीं भी किसी भी और हिस्से पर जोर नहीं आता है। जिसको जो भी हेल्थ प्रॉब्लम हो, चाहे नी का प्रॉब्लम हो, बैक का प्रॉब्लम हो, गर्दन का प्रॉब्लम हो, शोल्डर का हो, एल्बो का हो, शरीर के किसी भी हिस्से का जॉइंट का प्रॉब्लम हो, वे सभी इसे बड़े आराम से कर सकते हैं। इसमें मेहनत बहुत कम लगती है, एनर्जी ज्यादा लगती है और सबसे ज्यादा काम हम मसल जो यूज करते हैं वो अपनी lower, middle, upper abdomen, oblique muscle और हमारी बैक एंड हिप्स की मसल को यूज करते हैं। इसके साथ ही हम लंग्स को बहुत ज्यादा एक्टिवेट करते हैं श्वासों के द्वारा। इसमें नाक से इनहेल और श बोलते हुए एक्सहेल करना है।
जब हम नाक से इनहेल करेंगे तो लंग्स को एक्सपांड करेंगे और पेट को अंदर की ओर खींचेंगे। इनहेल करते हैं, इनहेल और पेट को अंदर खींचना है, श बोलना है। श बोलते हुए श्वासों को जोरों से छोड़ना है। एक्सहेल आप नाभि से करेंगे। श बोलते ही एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट करेंगे, स्क्वीज करेंगे और टाइटली होल्ड रखेंगे। धीरे धीरे प्रैक्टिस के बाद में आप देखेंगे इनहेल और एक्सहेल दोनों करने के दौरान आप अपने एब्डोमिनल मसल को होल्ड करके रख पा रहे हैं। अभी शुरू में जो लोग नए लोग हैं उन्हें थोड़ा दिक्कत होगा, लेकिन जैसे जैसे Pilate ब्रीदिंग का प्रैक्टिस बढ़ता जाएगा, आपको ये कोशिश करनी है कि ब्रीद आप इनहेल और एक्सहेल करते रहें, लेकिन एब्डोमिनल मसल को होल्ड रखें। पूरा एक घंटा हम Pilate ब्रीदिंग के साथ करेंगे, जो कि बहुत इफेक्टिव है, आपके इंटरनल डाइजेशन सिस्टम को एक्टिव करेगा, मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है, जिसकी वजह से वेट लॉस में बहुत हेल्प मिलता है। इसके अलावा जिनको पेट का साइज कम करना है उनके लिए भी बहुत अमेजिंग है। इसके अलावा जिनके पेट की मसल्स ढीली हो गई हैं, उसके कई नुकसान हैं। जब आपके पेट की मसल्स ढीली हो जाती हैं तो पेट नीचे की ओर लटक जाता है, निचला वाला हिस्सा पेट का ढीला हो जाता है। कई सारी महिलाओं का लटका हुआ पेट इसी वजह से होता है क्योंकि मसल्स ढीली है। इतना ही नहीं, यूट्रस और दूसरे ऑर्गन्स जो अंदर महिलाओं के लोअर एब्डोमेन में जो ऑर्गन्स होते हैं उन सभी के ऊपर भी प्रेशर आता है फैट की वजह से। वे उन हिस्सों का भी, वे ऑर्गन के मसल्स भी लूज होकर लटक गए होते हैं। इसके अलावा जो यूट्रस है वो नीचे आ गया होता है, जो कि ब्लैडर के ऊपर प्रेशर देता है, जिसकी वजह से ब्लैडर के लीक होने का, लीकेज का प्रॉब्लम शुरू होता है, जो कि यूरिन ड्रॉप होता है जब आप छींकते हैं या खांसते हैं। बहुत सारी महिलाओं में ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन है और ये केवल Pilate से और Pilate के साथ में जो कीगल एक्सरसाइज हम करते हैं उससे बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। ये आपके हार्मोन को भी, इम्बैलेंस हार्मोन को भी बैलेंस करेगा, सही करेगा। इतना ही नहीं, हमारे लोअर एब्डोमेन के हिस्से में जितने भी ऑर्गन हैं उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है। इसके अलावा हमारे लंग्स के लिए, क्योंकि हम बहुत गहरे इनहेल और एक्सहेल करते हैं ताकत लगा के, इससे हमारे लंग्स थोड़े से ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपांशन होता है। हमारे लंग्स का काफी गहराई से एक्सपांशन एंड कॉन्ट्रैक्शन होता है, जिसके द्वारा जब हम ऑक्सीजन खींचते हैं ऑक्सीजन पूरे शरीर तक ट्रेवल करती है, ब्रेन तक पहुंचती है। उसके अलावा जब कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं तो बहुत गहरे से छोड़ते हैं, ताकत के साथ छोड़ते हैं, तो शरीर के टॉक्सिन्स को वो बाहर निकालता है। इसके अलावा हमारी चर्बी या फैट श्वासों के द्वारा ही हम बाहर छोड़ रहे होते हैं। हमारे चर्बी शरीर की जितनी भी एक्स्ट्रा चर्बी और खासकर पेट के हिस्से के आसपास, ये आप श्वासों के द्वारा बाहर कर रहे होते हो। सिंपल है ये सारे वर्कआउट, लेकिन बहुत इफेक्टिव हैं। एक्सरसाइज वैसी होनी चाहिए जिससे आपके शरीर में दर्द कम से कम हो, लेकिन जिस दिन Pilate होता है उस दिन आपको थोड़ा सा दर्द हो सकता है महसूस हो, लेकिन चिंता ना करें। जिस दिन आपका Pilate वर्कआउट होता है उस दिन आपको प्रोटीन की अच्छी मात्रा अपने खाने में जरूर शामिल करनी चाहिए। वैसे तो प्रोटीन हर रोज खाइए, जरूरी है हर रोज शरीर के लिए, लेकिन जिस दिन Pilate है उस दिन आपको केवल रोटी और सब्जी से काम नहीं चलेगा। उस दिन आपको अपने लंच और डिनर में दाल को और मूंगफली को यानी पीनट्स को जरूर शामिल कीजिए यदि आप वेजिटेरियन हैं, और नॉन वेजिटेरियन है तो अंडे या चिकन को थोड़ा सा मात्रा में जरूर शामिल करें, इसकी वजह से आपका दर्द कम होगा। ये मैं इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि Pilate के कुछ नियम हैं। ये जब हमारे शरीर को फायदा करता है, जब आपके मसल्स की टोनिंग और टाइटनिंग करेगा, उसके साथ में सही आहार या न्यूट्रिशन भरा खाना बहुत जरूरी है, नहीं तो इस मेहनत का आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा। एक दिन मिलेगा, दो दिन मिलेगा, फिर से आपकी चर्बी ढीली हो जाएगी और लटक जाएगी। इसे इसलिए हम ऑल्टरनेट डे यानी कि ट्यूसडे एंड थर्सडे को हम Pilate जरूर रखते हैं। एक दिन के Pilate का असर कम से कम 2 से 3 दिन तक रहता है। ये आपको हल्के हल्के मसल पेन की वजह से आपको पता चलेगा। जितने दिन मसल पेन रहता है हमारे मसल उतने दिन वर्क कर रहे होते हैं, ऑटोमेटिकली वो वेट लॉस अंदर ही अंदर कर रहे होते हैं। तो शुरू करते हैं आज का Pilate वाला वर्कआउट। आप लोग बैठे रहिए, आज हम बैठे बैठे ही वर्कआउट करेंगे, इसीलिए वज्रासन में आएंगे। सबसे पहले वज्रासन में बैठने का सही तरीका एक बार आप लोग देख लीजिए। जिनको नहीं आता है, जो नहीं बैठ सकते, इस तरीके से आपने अपनी एड़ियां मिलाई, अपनी एड़ियों को खोलना है, इस तरह से सीट बनानी है, पैर के दोनों अंगूठे आपस में जुड़े हुए, और इसके ऊपर इस तरीके से आपको बैठना है।
जिनको नहीं आता है वे वज्रासन में बैठे और यदि दुखता है उनको बैठने से तो इसको फोल्ड करें और इसके ऊपर बैठें। जिनको नी का प्रॉब्लम है वे लोग अवॉइड करें, जिनको घुटने का कोई प्रॉब्लम नहीं है वे लोग वज्रासन में जरूर बैठे। और नेक से शुरू करेंगे हम वार्म अप से। जिनको up and down, warm up जरूरी है हमारे शरीर के हर जोड़ों के लिए। नेक अप एंड डाउन, सामने की ओर देखते हुए फिर आपके राइट साइड, फिर सामने की ओर देखते हुए आपके लेफ्ट साइड। Pilate को करने के पहले उसके बारे में आपको पूरी और सही जानकारी होनी जरूरी है। जितना भी आपको बताया है Pilate के बारे में उसे याद रखना भी जरूरी है, क्योंकि Pilate है तो बहुत इफेक्टिव, लेकिन पूरा असर पाने के लिए आपको उसके बारे में पूरी जानकारी होनी जरूरी है, तभी आप उसका फायदा उठा पाएंगे। सामने की ओर देखना है और गर्दन को एक तरफ झुकाना है। इसमें हम अलग मसल को यूज कर रहे हैं इस बेंडिंग में। Pilate वर्कआउट केवल हॉलीवुड एंड बॉलीवुड के स्टार्स ही करते हैं, क्योंकि उन्हें अपने शरीर के शेप को खूबसूरत बनाना होता है। मॉडल्स वे लोग करते हैं Pilate को, क्योंकि टमी को फ्लैट रखने के लिए, कमर को पतला करने के लिए और बॉडी को कंप्लीट बॉडी को टोनिंग एंड टाइटनिंग के लिए Pilate से बेहतर कोई भी वर्कआउट नहीं है, ना जिम और ना Yoga. थोड़ा सा फर्क जरूर पड़ता है बाकी एक्सरसाइज से, लेकिन यदि खूबसूरत शेप चाहिए तो Pilate बहुत इफेक्टिव है। रोटेशन, नेक रोटेशन बहुत आराम से करेंगे, धीरे से करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं। 3 टाइम ईच साइड, हर गर्दन को हर डायरेक्शन में घुमाते हुए। रोटेशन केवल 3 बार से ज्यादा की जरूरत नहीं होती, उससे ज्यादा नहीं करना होता। ऑपोजिट, गर्दन हमारी बहुत सेंसिटिव है, इसलिए इसे नाजुकता से यूज करना चाहिए। Shoulder lift, roll back, chest open and elbow rotation. नियमित रूप से Pilate करने से हर हफ्ते कम से कम 2 से 3 बार Pilate करने का इफेक्ट बहुत ही ज्यादा होता है। विजिबल चेंज दिखाई देगा, आपको भी पता चलेगा। आप देखेंगे आपकी कमर पतली हो गई, जीन्स आपकी धीरे धीरे ढीली होने लगी। लेकिन इसका सही तरीका आना चाहिए। उसमें ब्रीदिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑपोजिट साइड, Pilate की क्लास हर जगह पे बड़ी मुश्किल से मिलती है, मुंबई में ही है केवल कुछ क्लासेस, वो भी बहुत कम है। और सही तरीके का Pilate वो तो मिलना ही मुश्किल है। एल्बो को straight and fold, elbow straight and fold, ये हमारे एल्बो के जॉइंट के लिए। फिंगर को ओपन एंड स्ट्रेच, थंब को अंदर की ओर and press, finger open and stretch, thumb को अंदर की ओर and press, finger open and stretch, thumb को अंदर की ओर एंड प्रेस, रिलैक्स। एक हथेली से दूसरी हथेली को खींचेंगे and hands down and stretch, opposite hand stretch, hands down. एक अनोखी बात आपको बताती हूँ, हो सकता है आपको पता ना हो क्योंकि ये इजीली अवेलेबल है। मेरे साथ में जो मैं Pilate आप लोगों को सिखाती हूँ, यही Pilate मुंबई के एक बड़े स्टूडियो में 3 महीने की फीस उनकी 75,000 है केवल Pilate की। जी हाँ, हफ्ते में सिर्फ 2 दिन Pilate कराते हैं और उसका फीस 75,000 इतना ज्यादा है। इसीलिए इसको कम ना आके, ये बहुत बेनिफिशियल है, बहुत फायदेमंद है। दोनों हाथ ऊपर की ओर खींचेंगे, दोनों हाथ शोल्डर को लिफ्ट करके एल्बो को straight, deep breathe in breathe out, chin up करते हुए नीचे की ओर। यदि आप इंटेंसिटी बढ़ाना चाहते हैं तो हाथों को हवा में लटका के रखें एंड हेड डाउन। यदि मुश्किल होता है हाथ को हवा में रखना तो फ्लोर पर रख दें और स्ट्रेच को फील करें। अपने हिप्स को अपने पैरों से ना उठाएं, केवल अपर बॉडी को आपके कमर के निचले हिस्से से झुकना है। 1 2 3 4 5। Breathe out, tummy squeeze and come back. Repeat. हाथ को ऊपर की तरफ खींचेंगे, deep breathe in breathe out, tummy squeeze, chin up करते हुए slowly down and hold for 5 count. 1 2 3 4 and 5. Breathe out, tummy squeeze, come back.
अपने हाथों को अपने नाभि के नीचे अपने थाइस पर रखें। Deep breathe in, breathe out. Press, chin up करते हुए नीचे की ओर और नीचे आने के बाद head down.
Breathe slowly. 1, 2, 3, 4 and 5. Come back.
Opposite hand नाभि के नीचे रखना है, अपने थाइस के ऊपर दोनों हाथ और नाभि के नीचे अपनी हथेलियां। Deep breathe in, breathe out. Press, chin up करते हुए नीचे की ओर
एंड नीचे आने के बाद head down. Breathe slowly. 1, 2, 3, 4, 5. उठने के पहले breathe out, tummy squeeze, slowly come back.
मुट्ठी को बनाना है, मुट्ठी इस तरीके से अपने नाभि के नीचे। Deep breathe in, breathe out. Exhale,
नीचे जाने के बाद कुछ second breathe, hold, head down. 1, 2, 3, 4 and 5.
Chin up and come back. अंगूठे को अपनी मुट्ठी के अंदर बंद करेंगे, अपनी मुट्ठी को नाभि के नीचे रखेंगे। Deep breathe in, breathe out. Chin up करते हुए नीचे की ओर और अपनी मुट्ठी को गोल घुमाएंगे। अपनी मुट्ठी को पेट के ऊपर मसाज करते हुए,
मुट्ठी को रोटेट करते हुए 2, 3, 4 and 5. Come back.
Finger को लॉक, पीछे की ओर, elbow straight and lock, chest open. Deep breathe in, breathe out करते हुए
स्लोली डाउन और हाथों को ऊपर की ओर खींच के लाना है। Hold for 5 count. 1, 2, 3, 4, 5. Come back.
Repeat, chest and shoulder back, elbow straight and open. Deep breathe in, breathe out.
Elbow straight and lock. Posture hold for 5 count. 1, 2, 3, 4 and 5. Come back
and relax. Shoulder rotation. 1, 2 and 3. अपने स्पाइन और गर्दन को खींच कर सीधा करें, ढीला ना छोड़ें अपने शरीर को। यदि आप एक खूबसूरत मॉडल जैसा शेप अपना बनाना चाहते हैं।
वज्रासन से बाहर निकलने का तरीका, हाथों को आगे रखना है, पहले आगे हो जाना है और फिर अपनी एड़ियों को हिलाना है। पैरों को तुरंत बाहर निकाल के वज्रासन से बाहर नहीं आते हैं, नहीं तो परेशानी हो सकती है आपकी। किसी को मसल में खिंचाव फील हो सकता है। अपने पैरों को हिलाएं और अपनी कमर को हिलाएं। कैट एंड कैमल पोज बहुत ही इफेक्टिव आपकी टमी के लिए, आपके बैक के लिए, आपके स्पाइन के लिए, कमर के लिए, हिप्स के लिए। Pilate ब्रीदिंग के साथ दोनों हाथ और पैरों के बीच शोल्डर जितना डिस्टेंस, अपने हाथों को आपके कंधे के नीचे, डीप इनहेल एक्सहेल, मुंह से एक्सहेल, पीठ को गोल करना है, राउंड करना है, टेल बोन को अंदर की ओर, abdominal muscle lift and squeeze and hold. 3 inhale exhale के लिए पोस्चर को होल्ड, कैट पोज होल्ड। अपनी पीठ को ऊपर की तरफ खींचें और गोल बनाएं, एब्डोमेन को अंदर की ओर पुल करें और Pilate ब्रीदिंग कंटिन्यू रखें। टेल बोन अंदर की ओर, बटक्स को स्क्वीज, अंदर की ओर घुमा के टेल बोन को, abdominal muscle lift and squeeze, camel pose. आपकी कमर अंदर की ओर, हिप्स बाहर की ओर, चिन सामने की ओर, लेकिन एब्डोमिनल मसल को lift and hold. 3 inhale exhale के बाद में कैट पोज। अपनी पीठ को गोल बनाएंगे, खींचेंगे ऊपर की तरफ, पीठ को गोल बना के ऊपर की ओर खींचना है, एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट एंड स्क्वीज रखना है। Hold for 5 count. 1, 2, 3, 4 and 5. Deep inhale exhale, camel pose, कमर को अंदर की ओर, हिप्स को बाहर की ओर। होल्ड फॉर 5 काउंट और 4 inhale exhale. Cat pose, deep inhale exhale, tummy अंदर squeeze, abdominal muscle lift, tightly hold, tail bone अंदर की ओर। आपका पीठ पीछे से गोल और राउंड होना चाहिए।
Buttocks को squeeze, thighs muscle tightly hold, thighs पर भी focus, lower abdominal muscle lift, lower middle upper tummy focus and hold. Pilate breathing continue.
आपके एल्बोज बिल्कुल सीधे एंड लॉक, आपके हाथ सीधे एंड टाइटली होल्ड। अपनी पीठ को ऊपर की तरफ उठाकर खींच कर रखें। Slowly camel pose. आपकी पीठ अंदर की ओर, हिप्स बाहर की ओर, abdominal muscle lift, elbow straight and lock. आपका कोहनी बिल्कुल सीधी और टाइटली होल्ड हो। चेस्ट एंड शोल्डर ओपन, अपने कंधे को ढीला और ढला हुआ ना छोड़ें। नजरों से सामने की ओर या 65 डिग्री एंगल पे डाउन देखें। इस दौरान अपने एब्डोमिनल मसल को लगातार लिफ्ट रखें, पेट को ढीला ना छोड़ें। Abdominal muscle lift, squeeze tightly hold and relax. Vajrasana में रेस्ट। स्ट्रेच करेंगे शरीर को आगे की ओर, दोनों घुटनों के बीच डिस्टेंस को बढ़ाना है। दोनों घुटनों के बीच जगह में आपका पेट और चेस्ट को सेट करते हुए come back. Cat and camel दोनों में मूवमेंट करेंगे। Every breathe and every movement के साथ में हर एक ब्रीथ। इस तरीके से camel cat pose, camel pose change करने के दौरान इनहेल एक्सहेल। पीठ को राउंड पूरी ताकत लगाते हुए पोस्चर को होल्ड। इनहेल एक्सहेल करते हुए camel pose, change, cat pose, tummy को squeeze tightly hold, Pilate breathing and change. Last three, last two, last one and relax. 10 second का रेस्ट। गहरी श्वासें and relax breathing. Cat and camel pose में कंटिन्यू Pilate ब्रीदिंग के साथ में करेंगे, एक बार देख लीजिए। लेकिन इस दौरान अपने एब्डोमिनल मसल को लगातार स्क्वीज एंड होल्ड रखें और कमर के मूवमेंट को लगातार करते रहें, ये आपको बहुत बेनिफिट देगा। शुरू करते हैं।
अपने एब्डोमिनल मसल को लगातार लिफ्ट रखें, पेट को ढीला ना छोड़ें। जब कैमल कैट पोज बनाएं तो पीठ को ऊपर की ओर खींचिए और कैमल पोज बनाएं तो कमर को अंदर की ओर, लेकिन एब्डोमिनल मसल लगातार लिफ्ट एंड होल्ड, टमी लगातार squeeze and hold, lower middle upper तीनों एब्डोमेन फोकस। मसल को फोकस करते हुए कौन कौन सा मसल इसमें आप एंगेज कर रहे हैं उसे फोकस करें एंड रिलैक्स। 10 सेकेंड का रेस्ट। शोल्डर रोटेशन और शरीर को ढीला लेकिन पीठ को सीधा। Chest open, shoulder back 3 time and reverse 3 time. फिर से आएंगे अपने घुटनों के बल, ऑब्जर्व करें एंड अप अप। इस मूवमेंट को करना है डीप इनहेल एक्सहेल के साथ में।
Head to knee touch, tummy squeeze
and lift. 2
3। अपने एब्डोमिनल मसल को लगातार स्क्वीज एंड होल्ड, बटक्स को लगातार squeeze and hold and relax. शरीर को stretch and relax.
Alternate side के लिए तैयार। अपने हाथों को कंधे के नीचे रखेंगे, elbow straight and lock, alternate leg,
head to knee touch
and knee up, pointed toes, hips को लिफ्ट करना है, up, 2 3 4। Abdominal muscle, tummy squeeze tightly, hold, buttocks and thighs be focus, lower and middle abdomen. जो पैर आपका मूवमेंट कर रहा है उस पैर के ऊपर वाले टमी के हिस्से पर फोकस करते हुए and relax and rest,
relax and rest for 10 second.
Shoulder rotation एक बार फिर से। ये शोल्डर रोटेशन आपको कंधे और सर्वाइकल की बहुत सारी बीमारियों से दूर रखेगा, ऐसी कोई कंधे की समस्याएं होने नहीं देगा। एक एक बार रिपीट करेंगे, वन साइड 2 टाइम रिपीट करते हुए बहुत बेनिफिशियल है ये आपके हिप्स के लिए, आपके थाइस के लिए और आपके पेट के लिए। इसके साथ ही सेकेंडरी मसल हमारी स्पाइन और उससे संबंधित सारी मसल के लिए भी बेनिफिशियल है। शुरू करेंगे and hold for 5 count. Pilate breathing continue. 1, 2, 3, 4 and 5. Come back. Alternate side के लिए तैयार। शरीर को कहीं भी ढीला ना छोड़ें। परफेक्ट पोस्चर बनाने से ही आपको फायदा होगा। Tummy squeeze tightly hold. Pointed toes, Russian ballet dancer की तरह pointed toes. Elbow straight and lock. अपने कंधों को खींचकर एल्बो के ऊपर अपने कंधों को सीध में रखें। आपका स्पाइन और आपका गर्दन एक सीध में। आंखों से 65 डिग्री एंगल पे देखें। Shoulder lift and tightly hold, elbow straight and lock, thighs muscle and buttock squeeze and hold and come back. Alternate side, repeat. Last time, deep inhale, exhale. Tummy squeeze and hold. 1, 2, 3, 4 and 5. Relax. Alternate side. Deep inhale, exhale. ये वाला पोस्चर हर कोई कर सकता है जिसको नी पेन है, बैक पेन है, सभी के लिए फायदेमंद है ये। Relax and stretch. दोनों घुटनों के बीच थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ाएं और अपर बॉडी को स्ट्रेच करें। Relax. Shoulder rotation 1, 2 and 3. Opposite 1, 2 and 3. दोनों पैरों को आगे की ओर।
अपने पैरों को रिलैक्स करते हुए फिंगर को open and stretch and squeeze, finger open and stretch and squeeze, finger open and stretch, squeeze, pointed toes and back. अपने एब्डोमिनल मसल को इस दौरान भी लिफ्ट एंड होल्ड रखें। अपने हाथ को पीछे ढला हुआ ना रखें, अपने हाथ को कंधे की नीचे रखें सीध में। फिंगर को open stretch and squeeze, pointed toes, back and circle. Tummy squeeze and tightly hold रखें और अपने पैरों को हर डायरेक्शन में स्ट्रेच करते हुए रोटेट करें। ये आपके पैरों की हर तकलीफ को, पैर और कमर की तकलीफ को दूर रखेगा। Knee up and down, पालथी मारेंगे और Pilate ब्रीदिंग की प्रैक्टिस करेंगे। Pilate ब्रीदिंग बहुत सिंपल तो नहीं है, थोड़ा सा समझना पड़ेगा, लेकिन बहुत बेनिफिशियल है और बैठे बैठे ही ये आपका वेट लॉस भी करवाएगा और आपकी टमी की मसल को भी टाइट रखेगा और आपके लंग्स को भी एफिशिएंट बनाएगा। इनहेल करते हुए पीठ को सीधा करें और अपने हाथों को पीछे की ओर लें। उंगलियों से टच करना है इस तरीके से। इनहेल, एक्सहेल करते हुए अपने पीठ को राउंड बनाया है जैसे कैट पोज में आपने बनाया था, और शोल्डर को आगे की ओर, एल्बो को आगे की ओर। इनहेल करते हुए पीठ को सीधा, लंग्स को ओपन, चेस्ट को ओपन, शाह बोलते हुए एक्सहेल करते हुए शोल्डर और इस तरीके से आगे की ओर। Deep inhale exhale, chest open, shoulder back, पीठ को सीधा। Lower abdomen lift and squeeze. Inhale, exhale, deep inhale, deep exhale. इसमें आपका Pranayama भी हो रहा है, इसमें आपके टमी का एक्सरसाइज भी हो रहा है, इसके साथ ही आपका पीठ, आपका शोल्डर और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने के द्वारा आप अपना वेट लॉस भी कर रहे हैं। Deep inhale, chest open, shoulder back. Inhale, exhale. Deep inhale, exhale.
Mind का फोकस अपनी एब्डोमिनल मसल पे रखें, लोअर मिडल अपर तीनों एब्डोमेन को फोकस करते हुए ब्रीदिंग करते रहें। Deep inhale, chest open, shoulder back. Deep exhale करते हुए एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट रखें, स्क्वीज रखें, टाइटली होल्ड रखें, दोनों शोल्डर आगे की ओर और पीठ को round, chest open, shoulder back. Inhale, exhale, deep inhale, exhale. Tummy को स्क्वीज एंड सामने की ओर देखना है, चिन को ऊपर नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है, सामने की ओर रखेंगे, चिन को सामने की ओर एंड हेड डाउन, सामने की ओर देखना है और हेड डाउन करना है। बहुत पावरफुल वर्कआउट है ये। इसमें आपके गहराई से आपकी पेट की ट्रांसवर्सिस मसल को ये एंगेज कर रहा है। एक्सहेल करते हुए टमी को स्क्वीज करें, लोअर मिडल अपर तीनों एब्डोमेन को फोकस। एक्सहेल करने के बाद में अपने पेट को रिबकेज तक कॉन्ट्रैक्शन दें एंड रिलैक्स। शरीर को ढीला and deep and relax breathing. जिन लोगों को नींद कम आती है उन्हें गहरी नींद आएगी और जिनको ज्यादा नींद आती है उनकी नींद कम हो जाएगी और दिन भर बहुत फ्रेश लगेगा। इसलिए गहरी श्वासें, क्योंकि दिन भर में आपने जितना ऑक्सीजन नहीं लेते हैं उससे ज्यादा ऑक्सीजन इतनी देर में आप 1 घंटे के दौरान ले लेंगे। एक बार फिर से रिपीट करेंगे। Deep inhale, exhale, deep inhale, exhale. इसके साथ ही आपको मानसिक रूप से भी बहुत शांति देगा, पूरा दिन आपके स्ट्रेस को कम करेगा, आपकी चिंताओं को कम करेगा और साथ ही मन की उदासी को भी दूर करेगा। Deep inhale exhale, deep inhale exhale. जब शरीर के अंदर, रक्त के अंदर जब ऑक्सीजन का संचार होता है और आपके ब्रेन तक बहुत अच्छे तरीके से ऑक्सीजन पहुंचती है, उसकी वजह से आपको मन बहुत प्रसन्न फील होगा, हैप्पीनेस फील करेंगे, थकान बिल्कुल भी नहीं होगी आज, बल्कि ज्यादा फ्रेश फील करेंगे, एनर्जेटिक फील करेंगे और बहुत शांत फील करेंगे। Deep inhale exhale and relax. शरीर को ढीला छोड़ दें लेकिन पीठ को सीधा एंड शोल्डर रिलैक्स।
अपने एक दोनों पैरों को ओपन करेंगे और आपका जो Yoga मैट है केवल उतनी ही दूरी रखेंगे। आपके पैर Yoga मैट से बाहर ना निकले, ज्यादा ओपन नहीं करना है, दोनों को Yoga मैट के अंदर रखना है। केवल 1 से 1.5 फुट का डिस्टेंस आपके दोनों पैरों के बीच आएगा, केवल इतना सा ही डिस्टेंस। एंड डॉर्सीफ्लेक्शन जरूरी है, इस तरीके से डॉर्सीफ्लेक्शन जरूर रखें। नी को स्ट्रेट एंड लॉक रखें, पीठ को सीधा रखें। Exhale, tummy squeeze, lower abdomen lift, squeeze tightly hold, और या तो एंकल्स में होल्ड करें या टोस को होल्ड करें। एंड हेड डाउन, नीचे नहीं जाना है, स्ट्रेच ज्यादा नहीं करना है, कंफर्टेबल पोजीशन पे रखें, नीचे ना झुकें ज्यादा। होल्ड करना है पोस्चर को और Pilate ब्रीदिंग। हर एक्सहेल के साथ अपने एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट रखें, टाइटली होल्ड रखें। आंखों से अपने सेंटर एरिया में देखें, अपने पेल्विक एरिया में अंदर की ओर देखें, जिससे आपका स्पाइन और नेक एक सीध में रहे। आंखों से सेंटर में पेल्विक एरिया की ओर। Knee straight and lock, knee को press and thighs muscle tightly hold. Tummy को लगातार squeeze and hold. Come back, shoulder rotation, 1 2 3, reverse, 1 2 3। Repeat करेंगे एक बार फिर से। अपने हाथ को थाइस पर रखना है, डॉर्सीफ्लेक्शन को भूले नहीं, नी को straight and lock and press and thighs muscle tightly hold. Deep inhale exhale, tummy को स्क्वीज टाइटली होल्ड और आगे की तरफ झुकना है थोड़ा सा, जितना आप अपने पैरों को पकड़ सके केवल उतना ही झुकना है। टोस को अपनी ओर खींचना है, नी को स्ट्रेट एंड लॉक रखना है, thighs muscle lift and tightly hold. ऊपर की तरफ अपने थाइस को खींचेंगे, लोअर एब्डोमेन को, टमी को squeeze and hold. Pilate breathing continue. पेट पर फोकस करना है, केवल अपने टमी की मसल पर फोकस करना है। लोअर मिडल अपर तीनों abdomen squeeze, hold and focus.
Come back.
ये तो था हमारे सेंटर वाले एब्डोमिनल मसल के लिए। अब हम साइड वाले एब्डोमिनल मसल के लिए करेंगे, इसलिए वन लेग फोल्ड रखेंगे, डॉर्सीफ्लेक्शन मेंटेन रखेंगे, कंधे आपके पैरों के सामने की ओर। एक्सहेल, टमी को lift, squeeze
And chin up करते हुए केवल इतना ही झुकना है। एंड हेड डाउन। आंखों से आपके थाई के ऊपर की मसल के ऊपर आंखों से देखेंगे या इस हिस्से की तरफ देखेंगे आंखों से, जिससे आपका स्पाइन और गर्दन एक कंफर्टेबल स्थिति में रहे।
टमी को स्क्वीज, लोअर मिडल अपर तीनों एब्डोमेन फोकस। जो पैर आपका खुला हुआ है, यदि राइट लेग खुला हुआ है, राइट लेग के ऊपर के टमी की मसल को फोकस करें। हर एक्सहेल के साथ एब्डोमेन को squeeze and tightly hold. Inhale करते हुए पेट को ढीला ना छोड़ें, अपने घुटने को प्रेस करें, थाइस मसल को squeeze and lift, lower abdomen lift, squeeze and come back. Alternate side, dorsiflexion को मेंटेन रखें, नी को स्ट्रेट, लॉक एंड प्रेस रखें और थाइस मसल को टाइट कर लें। इसको लिफ्ट करें ऊपर की ओर। जब आप झुककर एब्डोमिनल मसल को पुल करके टमी को स्क्वीज करते हैं, उस दौरान आपके थाइस को भी होल्ड रखें। शुरू करेंगे। Exhale, lower abdomen lift, squeeze, contraction and posture hold.
केवल ये होल्डिंग ही आपके पेट को कम करने में, आपकी टमी की टोनिंग एंड टाइटनिंग के लिए बहुत है। 100 एब क्रंचेस का भी कोई फायदा नहीं होगा। केवल कुछ सेकेंड यदि आप इसको होल्ड रखते हो, कम से कम 25 सेकेंड से 30 सेकेंड तक यदि आप इसे होल्ड रखते हो, इस दौरान आप अपने ट्रांसवर्सेस मसल जो कि पेट में सबसे अंदर की तरफ होती है, उसको एक्सहेल के द्वारा लिफ्ट, स्क्वीज एंड होल्ड रखना है। नी को स्ट्रेट, लॉक और प्रेस और थाइस मसल को टाइटली होल्ड। अपने थाइस को ढीला ना छोड़ें, स्क्वीज एंड लिफ्ट करें।
Lower tummy lift, squeeze and come back.
अपने दोनों पैर आगे की ओर एंड रिलैक्स। फिंगर को open stretch and squeeze, finger open stretch and squeeze, pointed toes back and circle, reverse circle, butterfly. अपने टोज को आगे से दबाना है and knee up and down, पटकना है ऊपर से उठा के नीचे तक। जिनको सिर दर्द है, migraine है, जिनको स्ट्रेस बहुत ज्यादा रहता है, उन लोगों के लिए ये बहुत अच्छा है। इनर थाई की ओपनिंग की मसल के लिए ये बहुत अच्छा व्यायाम है। बटरफ्लाई। बचपन से बहुत सारे ऐसे स्ट्रेस होते हैं जो आप बिना जाने सबकॉन्शियस माइंड में बैठे होते हैं और जिसकी वजह से इनर थाई की मसल स्टिफ हो जाती है। उन चिंताओं को भी रिलीफ करने के लिए, आपको पता ही नहीं है कि आप कितनी सारी चिंताएं अपने बचपन से कैरी कर रहे हैं। इसके लिए बटरफ्लाई बहुत फायदेमंद है। जिनको स्ट्रेस ज्यादा होता है या जो उदास रहते हैं या चिंता में रहते हैं, उन लोगों के लिए ये बहुत फायदेमंद है। इसे Pilate ब्रीदिंग के साथ करेंगे। Inhale, exhale, lower abdomen lift, squeeze, contraction and half down.
ज्यादा नीचे नहीं झुकना है।
अपने एल्बो से आपके थाइस को प्रेस करना है। एक्सहेल के साथ अपनी टमी को लिफ्ट एंड स्क्वीज रखें।
कम से कम 6 ब्रीद इन ब्रीद आउट तक, इनहेल एक्सहेल 6 टाइम करने तक पोस्चर को होल्ड रखें।
ज्यादा नीचे झुकने का कोशिश नहीं करना है। यदि आप ज्यादा नीचे आ जाएंगे तो आप अपने एब्डोमिनल मसल को छोड़ देंगे।
टमी की मसल को lift, squeeze and tightly hold.
Elbow से अपने थाइस के साइड में प्रेस करें।
Come back.
एक बार फिर से रिपीट करेंगे। इसमें ज्यादा नीचे नहीं झुकना है, हाफ, केवल हाफ डाउन और कंफर्टेबल पोजीशन, और अपने एल्बो से अपने थाइस को प्रेस करेंगे। एक बार फिर से पीठ को सीधा ऑब्जर्व करें, साइड से ऑब्जर्व करें मैं किस तरीके से करती हूँ। स्पाइन सीधा, चिन अप करते हुए केवल हाफ डाउन, इतना ही आएगा। एंड फिर हेड डाउन। अपने एल्बो से अपने थाइस पर रख के एल्बो को एल्बो से प्रेस करें।
Tummy को squeeze and tightly hold. Lower abdomen lift, squeeze and tightly hold. Lower and middle tummy focus. Rib cage तक अपनी टमी को पुल करने की कोशिश करें। And come back.
Up and down movement Pilate breathing के साथ, जो कि आपके Pranayama का भी फायदा देगा और आपके पेट की चर्बी को भी कम करेगा।
Down and up.
Deep inhale exhale.
Tummy को स्क्वीज एंड टाइटली होल्ड रखें।
इनहेल के दौरान आपको पेट को ढीला ना छोड़ें। And relax. अपने पैरों को ढीला और सामने की ओर। फिंगर को open stretch and squeeze, finger open stretch and squeeze, pointed toes back and circle. इसके जो अगला वाला आसन हम करेंगे हिंज पोज। जिनको नी का प्रॉब्लम है वे भी उसे थोड़ा सा जरूर करें। जिनको घुटने का प्रॉब्लम है, घुटने के आसपास की जितनी भी मसल है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी फायदेमंद है और आपके पेट के लिए और कमर के लिए, हिप्स के लिए, थाइस की टोनिंग एंड टाइटनिंग के लिए भी फायदेमंद है। इसको फोल्ड करें, डबल फोल्ड करें। जिसको घुटने में दर्द होता है उसके लिए इस तरीके से रखें। यदि आपके नी पेन है तो घुटना इसके ऊपर रखें, नहीं तो कोई बात नहीं। पॉइंटेड टोज और दोनों घुटनों के बीच में comfortable distance, shoulder lift and roll back, पीठ को सीधा, एक्सहेल। और आपको घुटने से और थाई से बेंड होना है। कमर को पीछे की ओर ना करें, ये गलत है। शोल्डर आगे की ओर drop, back and come back. आपको घुटने और थाई पर प्रेशर आना चाहिए। Deep inhale exhale, tummy अंदर squeeze and back and hold for 3 inhale exhale. Abdominal muscle को lift and squeeze, buttock squeeze tightly hold, thighs muscle lift and tightly hold.
and come back. एक बार फिर से repeat. Exhale, squeeze, tightly hold and back and hold for 3 inhale exhale. पैरों को पॉइंटेड टोज रखें, बटक्स को स्क्वीज रखें, एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट रखें, thighs muscle tightly hold, lower middle upper तीनों एब्डोमेन स्क्वीज। पीठ को सीधा कर लें, come back and relax, rest for कुछ सेकेंड। जिनको बैक प्रॉब्लम है उनके लिए भी बहुत फायदेमंद है और नी प्रॉब्लम वालों के लिए तो कमाल का, क्योंकि ये मसल को आपके थाइस और घुटने के आसपास की मसल को स्ट्रॉन्ग करेगा। जिनको नी प्रॉब्लम है और दुखने लगा तो बस इतना ही रखें, लेकिन बाकी लोग जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिन्हें पेट कम करना है, वे लोग फिर से रिपीट करेंगे। And back and front movement, exhale, tummy squeeze, back and come back. Deep inhale exhale, pointed toe, toes आपके बाहर की ओर, 2 3, हर एक्सहेल के साथ अपने एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट रखें, स्क्वीज होल्ड रखें। ये बहुत सिंपल लेकिन ये सही तरीका टोनिंग टाइटनिंग के लिए, आपके हिप्स की टोनिंग टाइटनिंग के लिए, आपके थाइस की टोनिंग टाइटनिंग के लिए। And relax, शरीर को ढीला and stretch, relax and stretch, body को रिलैक्स एंड स्ट्रेच। वज्रासन में रेस्ट एंड स्ट्रेच।
वज्रासन में रेस्ट। चेक, अभी दिखाई दी ठीक से? बीच में नेटवर्क बिल्कुल चला गया था, बंद हो गया था, it's okay, लेकिन आप सभी लोग मुझे दिख रहे थे। पीठ के बल लेटेंगे एब क्रंचेस के लिए और Pilate वाले एब क्रंचेस के लिए तैयार, जिसमें हम सिर को आज ज्यादा नहीं उठाएंगे, तो जिनको नेक प्रॉब्लम है, शोल्डर का प्रॉब्लम है, उनके लिए फायदेमंद है। तो सबसे पहले दोनों हाथ साइड में, hold and leg up and down, Pilate breathing के साथ में कम से कम 10 टाइम। लोअर एब्डोमेन के लिए, lower abdomen squeeze, lower back को प्रेस।
And relax. Pilate engine, ab crunches. एक हाथ आपको पीछे की ओर रखना है और दूसरा हाथ फोल्ड, और एक हाथ, एक पैर सीधा, एक पैर फोल्ड। जो पैर फोल्ड किया है वो वाला हाथ ऊपर, दूसरा हाथ नीचे। टमी को स्क्वीज एंड टाइटली होल्ड। Her exhale के साथ अपने एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट। जब आप पैर को सीधा करें तो नी को स्ट्रेट एंड लॉक रखें। फोकस करें अपने टमी के ऊपर, लोअर मिडल अपर तीनों abdomen squeeze and focus. Change करने के दौरान जिनको बैक का कोई भी प्रॉब्लम है आराम से कर सकते हैं, जिनको साइटिका है वे भी आराम से कर सकते हैं, जिनको नी का प्रॉब्लम है वे भी आराम से कर सकते हैं। इसे आप बेड पर लेटे लेटे भी कर सकते हैं। इसमें आपका कंप्लीट बॉडी एंगेज होता है। दोनों हाथ आपने एंगेज किए, हाथों की मसल को एंगेज किया, आपने पैरों की मसल को एंगेज किया और उसके अलावा टमी की मसल को एंगेज कर रहे हैं और लंग्स भी आपके एंगेज है ब्रीदिंग के द्वारा। कंप्लीट बॉडी एंगेज है और मूव करने के दौरान आपका स्पाइन और पीठ को भी स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत बेनिफिशियल, आपकी टमी की मसल को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, आपके यूट्रस को और ओवरी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, आपके आंतों को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, मेटाबॉलिज्म को फास्ट करने के लिए, डाइजेशन सिस्टम को अच्छा करने के लिए। तो जिनको एसिडिटी है, जिनको ब्लॉटिंग है, सिर दर्द है, उनके लिए भी बहुत फायदेमंद। And relax. और साथ ही फोकस करें कि कौन कौन से मसल ने काम किया। Deep inhale, exhale, relax breathing. दोनों पैर सीधे और दोनों हाथ ऊपर की ओर सीधे। पैरों को ऊपर उठाएं, कंफर्टेबल रखें 90 डिग्री एंगल पे। Tummy squeeze, tightly hold and leg down and up. यहाँ inhale, exhale and leg down, leg up 90 degree.
And down. हाथों को ऊपर की तरफ खींचकर सीधा रखें, फोकस करें। इसमें आपका सेंटर वाला एब्डोमेन, लोअर, मिडल, अपर, तीनों एब्डोमेन एंगेज हुआ। और खासकर जो सिक्स पैक वाली मसल है, जो आपका सिक्स पैक बनाती है, वो वाली मसल आपकी इसमें एंगेज हुई। लोअर और मिडल एब्डोमेन सबसे ज्यादा। टमी को squeeze and tightly hold, buttocks को स्क्वीज रखें जब आप पैरों को नीचे लाएं। फोकस करें इस दौरान आप अपने कौन से एब्डोमिनल मसल को, टमी को एंगेज कर रहे हैं। And relax, deep breathing, गहरी श्वास। थर्ड स्टेप हम करेंगे, दोनों हाथ पीछे, दोनों हाथ सीधे, दोनों पैरों के बीच गैप और दोनों हाथ ओपन। दोनों पैर और हाथों को उठाना है। यहां से शुरू करेंगे हम। Deep inhale exhale, tummy squeeze tightly hold and Naukasana, leg up. ये आपके पेट के पूरे हिस्से को, आपकी टमी को, लोअर मिडल अपर तीनों टमी, साथ ही साइड ऑब्लिक्स, इसके साथ ही बटक्स एंड थाइस, इन सबको एंगेज करता है। खासकर आपके लोअर एब्डोमेन को। इतना ही नहीं, आपके शोल्डर को भी एंगेज किया। जब आप हाथ और पैर ऊपर लाएं तो यहाँ इनहेल एक्सहेल, श्वास को पूरा बाहर छोड़ दें और फिर लेग नीचे लेकर जाएं, जिससे आपकी टमी की मसल टाइट होती है। जब आप पैर नीचे रखते हैं उस समय आपके पैर पेट में हवा नहीं होनी, इस पोजीशन में टमी में हवा नहीं होनी चाहिए। यहाँ इनहेल एक्सहेल एंड होल्ड। इसे जितना करेंगे उतना बेनिफिट। And relax. Relax करते ही फोकस करें कौन से मसल ने आपके वर्कआउट किया, कौन कौन सा आपने मसल यूज किया और कौन सा हिस्सा गर्म फील हो रहा है, गर्मी और जलन फील हो रही है या हल्का हल्का दर्द महसूस हो रहा है। गहरी श्वासें, क्योंकि हार्ट रेट बढ़ गया। लेटे लेटे ही हमने हार्ट रेट को भी बढ़ाया और श्वासों के द्वारा हार्ट रेट को बढ़ा के हम एक्स्ट्रा फैट को बर्न कर रहे हैं।
एक बार फिर से नॉन स्टॉप रिपीट करेंगे। दोनों पैर सीधे, एक हाथ आपका ऊपर की ओर, दूसरा हाथ साइड में। इंजन पोज पोस्चर ले लें। यहाँ पे इनहेल एक्सहेल, टमी अंदर स्क्वीज, 1 2 3 4 5। जितने टाइम तक आप इसको करते रहेंगे बहुत बेनिफिट है। इसमें आपका पूरा बॉडी एंगेज हो रहा है, आपके शोल्डर, आपका ट्राइसेप, आपके एल्बो, आपके पूरा हाथ, इसके साथ ही साइड ऑब्लिक्स भी एंगेज हो रहा है। आपका कंप्लीट लेग मसल, जो सबसे बड़ी मसल आपके पैरों और हाथों में है, वो कंप्लीट एंगेज हो रही है। और Pilate ब्रीदिंग के द्वारा आप अपनी टमी की मसल को एंगेज रख रहे हैं। एक्सहेल के द्वारा टमी को स्क्वीज करके अपने ट्रांसवर्सिस मसल को स्क्वीज एंड एंगेज करें, बटक्स को स्क्वीज करें, थाइस मसल को टाइटली होल्ड करें जब आप पैर को सीधा करते हैं। और श्वासों के द्वारा अपनी टमी की मसल और अपने लंग्स को आप एंगेज कर रहे हैं। फुल बॉडी इसमें आपकी एंगेज हो रही है। And relax, deep breathing. दोनों पैर सीधे, दोनों हाथ ऊपर की ओर। अब आपने अपने पेट से पैरों के मसल को लिफ्ट करेंगे, पैरों का वजन उठाएंगे। अपने पैर यहाँ पहले ऊपर उठा लें, सीधा रख लें और यहाँ इनहेल एक्सहेल, यहां से शुरू करेंगे। Tummy squeeze, tightly hold, leg down, inhale exhale. और जब पैर नीचे लेकर आए तो बटक्स को स्क्वीज करें, नी को स्ट्रेट करें, पॉइंटेड टोज रखें। ऊपर लाने पर लेग को रिलैक्स रखें। Leg straight, pointed toes, knee straight and lock. And 40 degree, 30 degree angle तक नीचे लेकर आए। पैरों को अपने शरीर के सीध में सीधा करते हैं। अपने पैरों को नीचे लाएं, उस समय बटक्स को भी स्क्वीज रखें। अपनी पेल्विक मसल को स्क्वीज करें, थाइस मसल को स्क्वीज करें जब आप पैर को सीधा करें। लोअर मिडल अपर तीनों abdomen focus. Relax, deep breathing और फोकस करें आपके कौन से हिस्से में गर्मी, जलन और हल्का हल्का दर्द महसूस हो रहा है। उन मसल ने आपके काम किया।
दोनों हाथ और पैर सीधे, पोस्चर को तैयार करना है और यहाँ पर रेडी करेंगे। दोनों हाथ और पैर उठाने हैं। यहाँ inhale exhale, tummy squeeze, tightly hold, hand and leg down, नौकासन पे ले जाना है। श्वासों को इस दौरान पूरा श्वास बाहर, exhale and hand and leg straight, नौकासन पे, box and naukasana, box and naukasana. And relax, deep breathing. बहुत ही इफेक्टिव, लेकिन बिना गर्दन को उठाए, बिना शरीर को उठाए हमने वर्कआउट किया, जिसमें कंप्लीट बॉडी को और टमी को फुल एंगेज किया। अब हम करेंगे Kegel exercise, best Kegel exercise. दोनों हाथ साइड में, सेतु बंधासन यानी कि ब्रिज पोज, दोनों पैर के बीच, शोल्डर जितना डिस्टेंस, लेफ्ट बटक्स को squeeze, thighs muscle tightly hold. अपनी एड़ियों को जमीन पर दबाएं, अपनी एड़ियों को फ्लोर के ऊपर प्रेशर दें, हिप्स को लिफ्ट करें, बटक्स को स्क्वीज करें, एक्सहेल करके अपने एब्डोमिनल मसल को लिफ्ट करें, अंदर की ओर स्क्वीज, टाइटली होल्ड। अपनी एड़ी को जमीन पर दबाते हुए ग्लूट को, बटक्स को स्क्वीज करें, थाइज मसल को एंगेज करें और ब्रीदिंग के द्वारा अपने लंग्स को भी एंगेज करें। And relax. Best Kegel exercise, जिनको ब्लैडर लीक होने का प्रॉब्लम है, यूरिन लीक होने का प्रॉब्लम है, उनके लिए फायदेमंद है। उसके अलावा आपके हार्मोन को बैलेंस करने के लिए भी बहुत सही है। एक बार फिर से रिपीट करेंगे। अपनी एड़ियों को जमीन पर प्रेस करें, बटक्स को लिफ्ट एंड स्क्वीज करें, एक्सहेल के साथ अपने लोअर एब्डोमेन को ऊपर की ओर, नेवल को अप एंड अंदर की ओर पुल करें, अपने टमी को कॉन्ट्रैक्शन दें, बटक्स को कॉन्ट्रैक्शन दें, थाइज मसल को टाइटली होल्ड रखें, फोकस करें। आपके पेल्विक एरिया यानी कि आपके वेजाइनल एरिया के आसपास की मसल को भी स्क्वीज करें। ये लिबिडो को या सेक्सुअल डिजायर को कम नहीं होने देगा उम्र बढ़ने के साथ। इसके अलावा पीरियड्स की प्रॉब्लम को भी ठीक करेगा। And relax.
Deep breathing. Repeat करेंगे एक बार फिर से। अपने पैरों को जमीन पर प्रेस करें। डीप इनहेल एक्सहेल, एक्सहेल करते हुए लेफ्ट टमी को अंदर की ओर खींचें, स्क्वीज करें, बटक्स को अंदर की ओर स्क्वीज करें, एड़ी को और पैरों को जमीन पर प्रेस करें, थाइस मसल टाइटली होल्ड रखें, वेजाइनल मसल के आसपास की मसल को स्क्वीज एंड होल्ड रखें। ये आपको मेनोपॉज से संबंधित या पीरियड से संबंधित किसी भी उम्र में पीरियड से संबंधित बीमारियों को भी सही करेगा। And come back. Deep breathing. महिलाओं के अंदरूनी हिस्सों को स्ट्रेंथ देने के अलावा ये आपके हिप्स और थाइस की भी टोनिंग करता है और लोअर एब्डोमेन की चर्बी को कम करता है। Up and down movement, left and half down. Inhale, exhale, up and half down. 3, 4। इसमें Pranayama भी आपका एंगेज हो रहा है, Pranayama भी, योगासन भी, और मसल पे अंदरूनी रूप से काम हो रहा है। And relax, deep breathing, गहरी श्वास, रिलैक्स ब्रीदिंग। जिनको बैक प्रॉब्लम है, जिनको नहीं प्रॉब्लम है, वे भी सेतुबंध आसन बड़े आराम से कर सकते हैं। पेट के बल आ जाएंगे भुजंगासन की ओर। 10 to 15 up and down bhujangasana में।
इनहेल करते हुए अप, एक्सहेल करते हुए down. Minimum 10, maximum 15।
Inhale,
exhale. ये आपके कमर के लिए, आपके पीठ के लिए, आपके लंग्स के लिए, आपकी बाहों के लिए, आपके हाथों के लिए, आपके शोल्डर के लिए, आपके एल्बोज के लिए। Inhale, exhale. Speed आप अपने अनुसार, शरीर के अनुसार रखें, जितना आपको स्पीड कंफर्टेबल फील होता है। Relax, deep breathing and leg up and down.
यह आपकी पीठ और कमर के साथ साथ आपकी ब्रेस्ट की चर्बी को भी कम करता है और चेस्ट को शेप में लेके आता है। एक बार फिर से रिपीट करेंगे, कम से कम 10 count.
Inhale, exhale, inhale,
exhale. Fast up and down 10 count के लिए। 1 2 3 4। Relax and deep breathing, leg up and down.
Naukasana.
दोनों हाथ आगे की ओर, अपर बॉडी को आगे की ओर खींचना है, लोअर बॉडी को नीचे की ओर। Hold for 5 count. 1 2 3 4 and 5। Relax. एक बार फिर से repeat. Deep inhale exhale, tummy अंदर स्क्वीज, होल्ड फॉर 5 काउंट, लेकिन अपने घुटने को सीधा रखें, पैरों को ज्यादा ऊपर ना रखें, अपनी पीठ की सीध में रखें, थाइस मसल को टाइटली होल्ड रखें, पेट को अंदर की ओर खींचे, बटक्स को स्क्वीज करें, शोल्डर को पूरी ताकत लगाकर आगे की ओर खींचे। ये भी आपके लिए बेस्ट कीगल एक्सरसाइज का काम करता है। And relax. ये आपके पेट के आसपास जितने भी ऑर्गन है उसको भी स्ट्रेंथ देगा, इसके अलावा यूट्रस और ओवरीज को भी स्ट्रेंथ देगा। एक बार फिर से रिपीट, होल्ड फॉर 5 काउंट, लेकिन टमी को स्क्वीज, बटक्स को स्क्वीज, पूरी ताकत लगाकर अपर बॉडी को हाथों के द्वारा खींचना है, पूरी ताकत लगाते हुए आगे की ओर। लोअर बॉडी को पैरों को सीधा रखते हुए, नी को स्ट्रेट एंड लॉक रखते हुए, पॉइंटेड टोज रखते हुए लोअर बॉडी को नीचे की ओर, पेट को अंदर की ओर, बटक्स को अंदर की ओर एंड रिलैक्स। जिनको किसी भी तरीके का बैक पेन है उनके लिए फायदेमंद है भुजंगासन, शरीर को
स्ट्रेच करने के लिए। And hold for 5 count. 1 2 3 4 and 5.
अपने हाथों को अपने चेहरे के बगल में रखें and up
and hold for 5 count. 1 2 3 4 and 5.
Relax, deep breathing and leg up and down.
पीठ के बल लेटेंगे और स्ट्रेचिंग करेंगे। लेटे लेटे स्ट्रेचिंग। अपने दोनों हाथ और पैरों को ऊपर की ओर खींचना है, हाथों को ऊपर की ओर, पैरों को नीचे की ओर, पॉइंटेड टोज, और पेट को अंदर की ओर Pilate ब्रीदिंग के साथ। दोनों पैरों को मिलाएं, नी को स्ट्रेट एंड लॉक रखें, शोल्डर को ऊपर की ओर खींचे। एक्सहेल करके टमी को अंदर की ओर स्क्वीज और कमर के पीछे आपका गैप आना चाहिए मैट, और कमर के अंदर आपका हाथ चला जाना चाहिए। अपने पेट और पीठ को मिलाने की कोशिश करें। Exhale, tummy squeeze, buttock squeeze, पेट को खींचें ऊपर की ओर। Relax. One more time, repeat, deep inhale, exhale. Pointed toes, knee straight and lock, thighs squeeze, buttock squeeze, lower abdomen, lift and squeeze, oblique muscle को अपने शोल्डर के द्वारा ऊपर की ओर खींचे। पेट और पीठ को मिलाने की कोशिश, चिपकाने की कोशिश। आपका टमी रिब केज तक खींचने की कोशिश करें। And relax. ये तो था फुल बॉडी स्ट्रेचिंग। अब दोनों पैरों को फोल्ड करें और पेट पर दबाएं, गर्दन को नहीं उठाना है। जिनको बैक पेन है, जिनको साइटिका है, उनके लिए बहुत फायदेमंद है। जिनको पीरियड्स में दर्द होता है, पीरियड्स में पेट में और पीठ में दर्द होता है, उनके लिए भी फायदेमंद है। अपने हाथों को थाइस के नीचे रखें और पेट पर अपने पैरों को दबाएं। ये आपके पेट के इस प्रेशर को पीठ पर फील करें, आपके स्पाइन पर, आपके बैक पर आराम फील करें। इससे आपके कमर की और पीठ की थकान दूर होगी, शरीर की थकान दूर होगी। रिलैक्स। एक पैर को दूसरे पैर के ऊपर रखें, इस तरीके से फोल्ड करें। नीचे पे जो पैर जमीन पर है इसको दोनों हाथों से होल्ड करें, दोनों हाथों से पकड़ें थाइस को अंदर से।
And head to knee touch. Exhale and head to knee touch. जब आप इस वाले पैर को खींच रहे हैं लेकिन आपके दूसरे वाले पैर पर आपको स्ट्रेच फील हो रहा है, दूसरा वाला पैर वहां पे आपको स्ट्रेच फील होगा ऑपोजिट लेग में।
Relax. Alternate side. ये आपकी हिप ओपनिंग के लिए, आपके कमर के लिए, पैरों के दर्द के लिए और पीरियड्स के दौरान दर्द के लिए बहुत फायदेमंद है। Deep inhale exhale, head to knee touch करने की कोशिश। आप दूसरी तरफ फोल्ड कर रहे हैं पैर को, लेकिन स्ट्रेच आपको इस वाले पैर पर और हैमस्ट्रिंग और साइड वाली मसल पे फील हो रहा है। जिनको साइटिका है उनके लिए बेनिफिशियल है ये। And relax. और शवासन में लेट जाएं, अपने पैरों और शरीर को सीधा करें, पैरों को ढीला छोड़ें, हथेली को आसमान की ओर, सिर को सीधा या ढला हुआ, और साथ ही आंखें बंद। पूरे शरीर को रिलैक्स कर दें और ढीला छोड़ दें। अपने पैरों की उंगलियों को रिलैक्स करें। 3-4 बार गहरी श्वासें लें, 3-4 बार गहरी श्वासें, और अपने पैरों की उंगलियों को रिलैक्स करें, अपने तलवों को रिलैक्स करें, अपने काफ मसल को रिलैक्स करें, घुटनों को और थाइस को रिलैक्स करें, हिप्स को और पेल्विक एरिया को रिलैक्स करें, इनर थाइस, पेल्विक एरिया और नाभि तक का पेट ढीला छोड़ें, नाभि से ऊपर का पेट, चेस्ट और शोल्डर को ढीला छोड़ें, दोनों हाथों को रिलैक्स करें, पीठ को रिलैक्स करें, नीचे हिप्स, उसके ऊपर कमर और उसके ऊपर पीठ को ढीला छोड़ें, पीछे गर्दन और आगे गला रिलैक्स करें, पूरे चेहरे को रिलैक्स करें। चेहरे को रिंकल फ्री बनाने के लिए, चेहरे को चमक को बढ़ाने के लिए, चेहरे का तनाव दूर करना सीखिए। चिन, होठ, दांत और जीभ रिलैक्स करें, नाक और दोनों गाल रिलैक्स करें, दोनों कान और कानों के आसपास के हिस्से को ढीला छोड़ें, आंखें, आईब्रोज और माथा रिलैक्स करें। सिर का बालों का भाग माथे से लेकर पीछे गर्दन तक के हिस्से को ढीला छोड़ें।
अब आपका पूरा शरीर रिलैक्स हो गया है और अपनी किसी इच्छा को पूरा होते हुए विजुअलाइज करें। आपकी कोई विश हो, आपकी कोई इच्छा हो, एम्बिशन हो, उनको पूरा होते हुए देखें, उसे विजुअलाइज करें पूरा होते हुए। उसके साथ ही उन इच्छाओं के पूरा होने के साथ साथ ही बहुत खुश हों, बहुत हैप्पी हों। धीरे धीरे अपने हाथों की उंगलियों को हिलाएं, अपने पैरों की उंगलियों को हिलाएं, अपने दोनों हाथों को उठाकर हथेलियों को आपस में रगड़ें और हथेली की गर्मी अपने चेहरे पर लगाएं। आंखें खोलकर सबसे पहले अपनी हथेली को देखें और फिर से इस हथेली को अपने चेहरे पर, सिर पर और शरीर पर लगाते हुए और धीरे से बड़े आराम से एक करवट लेते हुए उठें। आज के दिन हो सकता है कि कुछ लोगों को यदि हल्का हल्का सा मसल में पेन हो सकता है तो खुश हो जाएं, चिंता ना करें कि आज आपकी पेट की कुछ मसल ने वर्कआउट किया।
प्रोटीन को सही मात्रा में लें। यदि आप नाश्ते में अंडा लेंगे, नाश्ते के साथ अंडा लेंगे या स्प्राउट लेंगे तो अच्छा है। यदि स्प्राउट की तैयारी नहीं है तो कम से कम एक मुट्ठी मूंगफली या पीनट्स आप अपने नाश्ते में जरूर शामिल करें। यदि उपमा या पोहा बनाते हैं तो एक मुट्ठी पीनट्स आपके पेट में जाना चाहिए। एक जन के लिए कम से कम एक मुट्ठी पीनट जरूर खाएं आज। उसके अलावा लंच में या डिनर में थोड़ा सा पनीर ले सकते हैं, कम से कम 30 to 40 ग्राम पनीर एक जन को लेना चाहिए। और लंच और डिनर में एक एक कटोरी दाल को जरूर शामिल करें। दिन भर यदि आप थोड़ी थोड़ी मात्रा में पूरे टाइम प्रोटीन लेते रहेंगे, इससे आपकी मसल की टोनिंग और टाइटनिंग में हेल्प मिलेगी। यदि आप केवल रोटी सब्जी खाएंगे तो ये कार्बोहाइड्रेट है, ये आपके मसल को मजबूत नहीं करेगा, स्ट्रॉन्ग नहीं करेगा। आपको एक दिन तो लगेगा कि हाँ कुछ इंचेस आपके कम हुए या हल्का लगेगा, लेकिन 2-3 दिन के बाद में ही फिर से आपकी चर्बी, फिर आपको आपकी पेट आपको ढीला लगने लगेगा। टमी की टोनिंग, टाइटनिंग और फुल रिजल्ट के लिए आपको हर रोज कम से कम प्रोटीन थोड़ी थोड़ी मात्रा में जरूर शामिल करना चाहिए। आज के लिए इतना काफी। Thank you so much. इस बारे में कोई प्रश्न हो तो मुझे व्हाट्सएप पे जरूर मैसेज लिखें। And thank you so much.